चलिए अब चेक कर लीजे आ रही होगी वोईस वोईस चेक कर ये अब आ रही होगी तो मैं ये कह रहा था कि जो बच्चे नहीं है फर्स्ट आफ ओल सबसे पहले उनको क्या करना है पुरानी क्लासेस देखेंगे फाइनल अकाउंट और कोई भी नहीं उसके बाद तू भी कंटीनुई करेंगे बेटर है बाकि आप आज बाली भी क्लास देखो समझ में सारा आएगा क्योंकि ये चेप्टर ना आपके लिए नियू चेप्टर नहीं है इसको आपने पहले कभी न कभी तो किया हुआ है सर पहले कभी न कभी का क्या मतलब है पहले आपने ग्यारवी क्लास में किया हुआ है अगर जिस बच्चे ने ग्यारवी में बिल्कुल भी नहीं पढ़ा था ये चेप्टर या ध्यान नहीं दिया था तो उसके लिए प्राउबलम हो सकता है बागी तो बिल्कुल एक्टम सही चप्टर है चलिए सर एक एक करके पढ़ते जाएंगे अमाउंट डालते जाएंगे और जो अज्जस्मेंट है वो सीखेंगे हम ठीक है पहला पॉइंट कहता है कि हमें 31 मार्च का बनाना है 2021 में ओपनिंग स्टॉक दे रखा है एक लाक रुपे तो मैंने यहां पर लिख लिए टू ओपनिंग स्टॉक एक लाव हो ठीक है इसके बाद डेटर देता है डेटर हमारा एसेट्स का पार्ट है तो मैंने यहां लिख लिए डेटर डेटर चालेस हजार इसके बाद बैंक बैंक भी एसेट्स का पार्ट है थोड़ा गैप देखेंगे अर्जस्मेंट एक बार नजर मार लेते हैं दे रख्ठा है सर्देर वाज टॉस टौक बाइनलोड का भी देख लेंगे क्या करना है यह भी और अट्सिमेंट है और फरिणीचर आफ दबुकस ऑफ वैल्यू और चलो यह तो depreciation sold है और एक और दे रखता है आपका depreciation dishonored of the check काफ़े सारे adjustment है bank पे भी हो गया तो मैं थोड़ा gap दे के लिखूँँगा यहां पे और bank लिख दिया रहे है और bank का amount कितना है कितने है 2000 और क्योंकि dishonored or check है तो इसलिए मैं इसे अंदर लिखूँगा यह भी हो गया सर यह भी हो गया यह भी sundry assets अब यह sundry assets नॉर्मल assets है थोड़ा gap देखे sundry assets सर sundry assets आ गया कितने है 2,00,000 क्या sundry assets के बारे में कुछ कहता है हाँ depreciation वगरा है तो आगे देख लेंगे 2,00,000 bad debts sir bad debts P&L का part है तो यहां तक हमारा trading खतम हो जाएगा trading थोड़ा सा बड़ा बनेगा इसमें reason being क्योंकि इसमें काफे adjustment है तो two bad debts यह लीजिए आ गया bad debts कितने रुपे का bad debts है हमारा bad debts है 1000 रुपे का इसके बाद क्या accrued income accrued income हमेशा हमारा assets होता है तो यहां लिख लेते है accrued income accrued income कमा लिया लेकिन मिला नहीं यह income तो assets है ठीक है purchase दे रखा है 1,23,500 तो यहां पर लिखेंगे two purchases इस पर खूब सारे adjustment है तो मैं अंदर लिखूँगा purchase 1,23,500 इसके बाद depreciation आपका trial में है तो भईया P&L के debit में जाएगा that is depreciation amount है 4,500 income tax drawing होता है drawing होता है हमारा क्या income tax LIC और income tax दोनों क्या होता है drawing तो drawing है हमारा income tax कितने 10,500 तो सबसे पहले हमें क्या लिखना चाहिए capital और capital में से minus क्या कर देना चाहिए drawing कितने हैं 10,500 चीक है इसके बाद income tax के बाद salary है P&L का part है 2 salary कितने रुपे 4,600 adjustment है इसलिए बाद में हम बाहर लिख रहे हैं से wages 28,000 तो थोड़ा gap देखें यहाँ 2 wages 28,000 बाहर लिखना है कोई adjustment है नहीं interest on loan 6 month 6 मैंने कह रहा है यानि खुद कह रहा है कि 6 मैंने का भ्याज का हिसाब किताब हुआ है interest on loan तो इसके उपर भी adjustment बनता है तो इसलिए 2 interest और 6 मैंने का कितना 1000 बागी देख लेंगे क्या रहता है हमारा ठीक है ये बुक आपकी jr monga है और पूरा का पूरा हम बिल्कुल due का slavers follow करेंगे जो jr monga है आपके comment में भी मैंने डाला हुआ है बुक का description link आप Amazon से buy कर सकते हो चाहो तो या कहीं भी nearby shop से अपना ले सकते हो चलिए हाँ जी आगे क्या देखें आगे इस साइड आ जाते है that is आपका capital एक लाग साथ हजार तो capital आ जाओ जी एक लाग साथ हजार इसके बाद क्या दे रखा है capital के बाद दे रखा है हमें creditor 35,100 35,100 इस पर adjustment है common debt का तो इसलिए अंदर लिखेंगे sales दे रखा है 3,2,000 तो buy sales इस पर भी adjustment है 3,2,000 discount अब देखें discount में ये नहीं बोला कि discount receive है कि allowed है तो आपको पहचानना पड़ेगा कि debit में है या फिर credit में तो credit में है that's why discount यहां आ जाएगा buy discount और discount है हमारा 4,000 इसके बाद PFD देखो credit में है तो हमें पता है यहां simple लिखना है PFD 6,000 salary outstanding trial के अंदर है तो सर्फ और सर्फ liability में जाएगा outstanding salary कितने रुपए है अभी को clear है मैंने सारे के सारे points जितने भी थे यह सारे points मैंने transfer कर दिया जहां भी जाना था आगे देखा जाए कहता है closing stock 31 March को 20,000 तो closing stock की दो जगा entry हो जाती एक तो balance sheet के assets में लेकिन क्यूंकि इस पर adjustment है इसलिए मैं इसे inside लिखने वाला हूँ that is आपका 20,000 और एक चला जाएगा कहां हमारा इस side में by closing that is 20,000 ठीक है adjustment मैं थोड़ा इससे कर जाता है ठीक है आगे पहला adjustment done हो किया दूसरा there was a loss by fire 25,000 25,000 का loss by fire हुआ था और क्या loss by fire हुआ था stop यह बात ध्यान रखना है loss by fire में हुआ क्या loss है हो सकता है building हो सकता है machinery तो जिस पे हुआ है उसको minus करेंगे तो loss by fire क्या कह रहा है 25,000 20,000 20,000 20,000 अब एक बात ध्यान रखना है loss by fire में कि भाई साहब आग कहीं ऐसा ना हो कि 1,000 2021 दिखाए हुआ यानि date अक्सर क्या करता है वो आगे का दे देता है confused बच्चा देखता है के चलो इसका adjustment कर देते है लेकिन date हाँ आप confirm है 20 मार्च इसी साल हुआ है however claim आपका receive नहीं हुआ claim 10,000 रुपे admitted by the insurance company यानि 25,000 रुपे का मेरा stock जल गया तो हमारा purchase कम हो जाएगा less loss by fire that is 25,000 claim हो गया हमारा 10 का तो हमारा नुकसान हो गया that is loss by fire यहां से और जो यह loss by fire में जाएगा यह जाएगा 15,000 और क्योंकि question कह रहा है के claim मिलेगा तो insurance claim आ जाएगा assets में कितने रुपे का 10,000 तो आप ध्यान से देखिए हमने यह वाला adjustment done कर लिया है कौन सा adjustment number 2 adjustment 3 hopefully आपको adjustment अगर नहीं दिख रहा न तो मैं ऐसा करता हूँ न इसको मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि adjustment adjustment वाला area आपको अच्छे से दिख जाए चलिए adjustment वाला area अच्छे से दिख जाए question तो देखी लिए आपने पहला adjustment done दूसरा done ठीक है दूसरे में किसी को कोई doubt अब तीसरे पर आ जाते हैं debtor include 5000 रुपए due from khushy and creditor include 10,000 due to khushy यानि एक ही व्यक्ति debtor है और एक ही व्यक्ति creditor है तो ऐसे situation में मैंने क्या बताया था जो common debt होता है common debt का क्या solution बताया था दोनों में से जो कम amount है वो दोनों तरफ minus कर दो तो sir दोनों में से कम amount अगर आप देखते हो तो 5000 है तो sir debtor में से भी minus करो common debt common debt 5000 और creditor से भी minus करो common debt 5000 है दोनों में से lower जो है ठीक है बाकि इसको थोड़ा और छोटा कर दें, ताकि आपको दिखने में ठीक रहे है, चलिए, अगले अड्जस्मेंट पे चलते हैं, कहता है, sales include, इधर आ जाते हैं, पीछे, यहाँ पे ठीक दिख रहा है, कहता है, sir, क्या कहता है, अगले अड्जस्मेंट में, कहता है, sales include, 6000 customer on approval basis, 25 मार्च, मैंने एक ग्रहा को 25 मार्च को बोला था, भैया, मेरा समान खरीदना चाते है, तो खरीद लो approval basis पे, जिसके उपर profit 1.5 किस पे था, cost पे था, और यह क्या है, sir, selling price है, इसका मतलब, sir, इस point में, आपको selling price दिया जा रहा है, that is 6000, और जो profit है, वो profit दिया जा रह cost का, 1.6 of 1.5, 1.5 of cost का, 1.5 of cost का, ठीक है, sir, has been added, determine the sell price, has been added to the determined sale price में जुडा हुआ है, however, the customer not approval, customer ने भैया मना ही कर दिया, तब हमें यहाँ यहाँ पे दो चीजे निकालनी है, एक to cost जानना, एक selling price, selling price तो पता चल गया, अब formula क्या होता है, sir, sales is equal to cost plus में profit कहलो, gp कहलो, sales तो पता है, 6000, cost नहीं पता, x, और इसके उपर है, x by 5, solve करोगे, 6x आजाएगा, तो x की value क्या आजाएगी, बताओ 5000, x की value क्या आगई, 5, तो 6x अपन में 5, 30 divided by 5, हाँ, 5000 आगया, x का value 5000, तो x क्या था, sir, that is x cost था, यहाँ इसमें यह पता चल गया, कि हमारा cost कितना है, और यह भी पता चलिया, selling price कितना है, अब सबसे पहले selling price का treatment करते है, एक debtor से minus और एक sales से minus, क्योंकि यह हमारा sales हुआ ही नहीं, sales on approval basis के adjustment में देखा था, एक तो debtor से minus और एक sales से minus, तो लीजिया, minus कर देते हैं, sales on approval basis, sales on approval basis, कितने रुपे, sir, selling price, 6000, उसके बाद debtor में से भी minus करो, less sales on approval basis, sales on approval basis, कितने minus करने है, sir, 6000, अब cost की बात कर लेते हैं, closing stock में add हो जाएगा, add sales, on approval basis, कितने हैं, 5000, और यहां भी add हो जाएगा, हमारा, add sales on approval basis, 5000, यह हो गया हमारा चार, देखिए आप, अभी मेरा provision, previous lecture, बचे हैं, उन्हें complete करूँ, या मैं continue करूँ, आप दोनों कर सकते हैं, अभी आपको ये चीज़े साथ के साथ लेके चलना होगा, इतना tough नहीं है, अब देखिए क्या कहता है, debtor include, bet debts amount 3000, भाई साब debtor में 3000 bet debts है, और उसके बाद 5% का क्या बनाना है, इसके अंदर 5% का प्रोविजन, चलिए, प्रोविजन सबसे last में बनाए जाता है, ठीक है, इससे पहले कहता है, 1200 रुपे paid rent was debit landlord account and include in debtor, हमने landlord को debit कर दिया, यानि 1200 रुपे paid क्या किया था, paid as a rent was debit landlord account including debtor, और हमने landlord को क्या मान दिया, debit कर दिया debtor, जबकि हमने paid किया था, तो इसका सही entry क्या होना चाहिए, इसका debtor में से minus हो जाना चाहिए, ठीक है, debtor में होना ही नहीं चाहिए, तो भाईया debtor में से minus कर दो, ये entry हमने कोई adjustment नहीं है, कुछ ऐसे points आएंगे, जो कि आपको common sense से सोचना पड़ेगा, जैसे, तो debtor में से minus कर दो, landlord, कितने 1200, और सर ये rent payment किया है, तो rent में जाना चाहिए, तो rent हमारा कहा गया, ये रहा rent, नहीं है rent यहाँ, तो to rent, और that is 1200 रुपे, देखिए adjustment, ये थोड़ा सा अलग adjustment आया, तो कुछ एक point होगे, जो कि आपको समझना पड़ेगा, किसी बच्चे को doubt इस adjustment में है, तो बताइए, adjustment क्या कहता है, बारा सो रुपे paid rent, rent paid किया, तो भईया, पी अनल के debit में दिखा हो, लेकिन debit कर दिया, landlord account and include in the debtor, यानि आपने as a debtor मान लिया है, उसको, और debtor में कर रहा है, तो भईया debtor से हटा दो, और rent म दिखा दो, ठीक है, अगला furniture के उपर है, वो तो अलग से adjustment हो जाएगा, exchange value जो कहता है, बहुत important point अभी देख लेंगे, कहता है, a discounted check, sorry, a dishonored check, 5000 has not been recorded, recording नहीं किया, except only 20% the amount to be recover, और इसमें से हमें सिर्फ कितने percent amount recover हुआ है, एक percent, तो एक check था, यानि bank में से मेरे 5000 रुपे का dishonored हो गया, जिसको record नहीं किया, तो भई यह 5000 minus कर दो, और recover कितना हो रहा है, सिर्फ, 1000, तो यानि यहाँ पर आपका 4000 का फिर नुकसान हो गया, है कि नहीं, तो अभी इसको भी कर लेते हैं, पहले हम कर लेते हैं, इसके उप सवाल खुद ही कह रहा है, कितना बेड़ेट्स है, बताओ कितना बेड़ेट्स कह रहा था सवाल, आप देखो कि सवाल में कह रहा है कि भईया, बेड़ेट्स, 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 तीन हजार, तो 3000 लिख लेते हैं, जिन सभी point को नीचे लेके चलता हूं कि टेक्टर पर देख रहे हूं कितना अर्जेस्मेंट हो गया कि पंदरा सो कि दस अजार चलो अब तो इस सम्में से माइनस कर देता है पहले डेटर में उसीके बाद प्रोविजन लग सकता है हमारा 40,000 माइनस 5,000 माइनस 6,000 माइनस 1200 माइनस 34,000 तो 24,800 24,800 इसमें से माइनस कर दो PFD mr. Esto prosso nela 5-20 पर संट तो इसपे 5-14 पर संट टीव से 1,200 और लगे हाथ माइनस करके मैं बाहर लिख देता हूं 23560 अब हमें 3,000 और 1240 पींडल के डेबिट में दिखाना होगा तो टू बेड़िट्स तीन हजार और ये वाला पी एफडी हां लिख देंगा 2 पी एफडी कितने था 1240 ये लो हम अड़ेश्मेंट को अगर देखें सुरू से एक बार फटा फट क्लोजिंग स्टॉक डन लॉस बाइफाइड डन कॉमन डेटर डन सेवस अन अप्रूबल डन डेटर इंक्लूड डन 1200 रुपे डन अब दो रह गए साथ और आठ साथवे में क्या कहता है एक बार ध्यान से पढ़ते हैं कहता है फरनीचर आफ दा बुक वेल्यू 6000 और 31-3-2-0-21 यानि 31-3-2-0-21 की बात कर रहा है यानि लास्ट में ही बात कर रहा है एक फरनीचर जिसकी कीमत 6000 था वा सोल्ड आफ कितने का कर दिया इसको 4000 रहा है एंड पार्ट आफ एक्सचेंज न्यू फरनीचर इसने खरीद लिया कितने का पांच रहा है इसका मतलब क्या है देखो समझो कहना क्या चाहता है कहना ये चाहता है कि भाई मेरा एक फरनीचर जिसकी कीमत था 6000 ठीक है और उसको आपने सोल्ड आफ और बोला मार्किट में कितने का बेच दोगे तो मार्किट में बिख जाएगा चार का यानि यहां तो आपका लॉस आपने उठा लिया कितने का तो ये लॉस तो पी एंडल के डविड में पका आएगा लेकिन आपने in exchange, exchange कर लिया इसको और आपने एक और new furniture खरीद लिया कितने का 5000 रुपे का जब आपने 5000 का furniture खरीदा तो आपको तो 1000 ही देने है ना उसको आपका पुराना समान कितने का बिग्या 4 का और नया समान खरीद रहे हो 5 का, तो आपको 1000 रुपे और देने, तो जो 1000 रुपे आपने देने थे ना, आपने उसे purchase book में include करा हुआ है कहाँ पे include किया हुआ है आपने तो purchase में तो जाना नीच चाहिए तो assets होना चाहिए तो simple सी बात अगर आपने purchase book में include करा हुआ हुआ हजार रुपे तो less furniture कितना include करा हुआ हजार रुपे और आपका assets बन जाएगा कितने का assets बनेगा that is आपका 5000 का new assets कितने का खरीदा पांच का और पुराना assets आपने बेचा भी है कितने का बेचा है नहीं, चार का बेचा है उसका value कितना था छे, तो 2000 का loss तो हम loss को दिखा देते हैं loss to loss on furniture कितने रुपे 2000 अब देखिए आपका अब आजाते हैं इधर furniture तो कहीं भी assets में नहीं दे रहा तो बेचा कौन सा है भी है इसके अंदर जुड़ा होगा sundry assets में तो sundry assets में जुड़ा होगा यानि purchase purchase कितने का किया है आपने तो आप देखेंगे net में इसमें 1000 का ही फरक आया है ठीक है कितने का फरक आया 1000 और आपका net में 1000 यहां और 1000 कहां से माइनस कर दिया आपने purchase में से आपने माइनस कर दिया और एक मिनिट 5000, 5000, 5000, 1000 4000 तो बेचा चार का था लेकिन उसकी कीमत कितने थी आपके पास तो 6,000 का समान निकल गया ना आपके पास एसेट इतना क्या है लेकिन निकल कितने का गया आपका 6000 का तो इसका मतलब 6000 माइनस हो गया अब entry को देखना 6000 यहां माइनस होने का मतलब 6000 हमारा credit हो गया आ जाईए और 5 purchase आपने कितने का किया 5000 का तो 5000 रुपे का assets चुड़ गया तो ultimately आपका assets जो है 1000 ही जोड़ पाए हो आप है ना और वही 1000 रुपे आपने यहां purchase से माइनस कर दिया यहां पर लॉस कितने का हो गया आपका 2000 रुपे का नुकसान हो गया तो हमारा वहां पर 1000 एक हजार दो हजार का जो भुकसान हुआ उसके दूसरी कि दूसरी एंट्रेक रह गई है ना कि एक इधर हो गया एक मिनट रुको एक मिनट लॉस हमारा हो गया 2000 लॉस आ गया 6000 एक्चेंज ऑफ निव पर नीचर पांच हजार नेट इन्वाइस एक हजार और पांच हजार का पर नीचर हमारा जूड़ गया वहां पर भी एक हजार का परक्षा पेमेंट तो आया नहीं ने इसका तो हम क्या कर सकते हैं इसको एक काम करते हैं हम च्छे हजार के जगह पर अगर हम फर नीचर स्टिल वन थाउजन माइनस है यानि एक हजार यहां से माइनस है और वहां पर यह एक हजार हमारा हो गया क्रेडिट और यहां भी एक हजार ठीक है ठीक है सही है अब देखो मैं वह सोच रहा था डेपिड क्रेडिट मैच कर लेता हूं यहां पर हजार रुपए अभी भी हम नुकसान में है NET में. तो यहां पे करेडिट कर दिया आपने. सर, यहां भी 1000 रुपे कर दिया. 2000 रुपे करेडिट हो गया और 2000 लॉस भी डैबिट कर दिया, तो मैच हो ही जाना है, ठीक है न? बैं यह चेक कर रहा था. चलिए, तो यह adjustment भी होगे हमारा done. तो इसका मतलब सर new assets जो आपने खरीदा था 5000 का वो तो assets में plus हो गया और जो पुराना भी का था assets में minus हो गया और 4000 को छोड़ दो loss हमने book कर दिया अब कहता है एक check dishonored हो गया तो check dishonored में तो मारा bank minus हो जाता है और वापस से हमारा debtor बढ़ जाता है ठीक है लेकिन it expected to the only 20% amount recover और उससे अब देखो यहाँ पे it expected to that expected है final नहीं है और तो accounting expectation पे नहीं चलता accounting किस पे चलता है हमारा कि अगर बोलता कि it is 20% receive only अगर 20% ही receive हुआ तो यहाँ पे 20% का कोई role नहीं होने वाला अब देखें यहाँ पे क्या करेंगे सर यहाँ पे करेंगे एक तो हम bank को bank को minus कर देंगे किस से minus कर देंगे dishonor कितने रुपे 5000 अब एक गलती हो गई यहाँ पे minus 3000 हो गया तो यहाँ ना लिखके हम over draft लिखेंगे ठीक है यहाँ पे हम blank छोड़ देंगे क्योंकि minus में चला गया पैसा और यह कहाँ चला जाएगा हमारा overdraft में चला जाएगा अब वापस से जब check dishonor होगा तो किसी party से लिया होगा हमने कोई debtor होगा या कोई VR होगा तो वापस से यह क्या बनेगा debtor बढ़ जाएगा ठीक है तो यानि अब पहले हमें इसे add on करना पड़ेगा और फिर वापस से हमें क्या करना पड़ेगा provision यानि यह provision हमारा गलत आ गया आपको समझ में आ रहा है यहां तक मैं क्या बोल रहा हूँ समझ रहा हूँ और question में क्यों की sir ऐसा क्यों कर रहे हो आप ये भी तो कर सकते थे कि यहां पर लिखा हूँ है 20% मिलेगा बाकी bad debts हो गया तो 20% वापस से cash में जोड़ दो वापस से जोड़ दो यानि आपका cash में 20% जोड़ दो गया और जो बाकी का 80% नुकसान हुआ पी इंडल के debit में डाल दो debit में लेकिन यहां पर क्या word है मतलब अभी expectation है bad debts तभी मानते हो आप जब आपका 100% हो जाता है तो एक तरीके से यह तो provision हो गया expectation किसका होता है provision का होता है तो same अब हमें debtor को थोड़ा सा सुधारना पड़ेगा आपका पहले दीखे provision क्या दे रखा है दिखाना एक बार इसमें provision क्या लिया हुआ है चली ठीक है यहां पे आपको note देखे जैसे मैं बता रहा था कि यह हमारा adjustment गलत हो गया गलती क्या करा क्योंकि expected लिखा हुआ है word इसको ध्यान दिजेगा expected का मतलब कभी भी ऐसा नहीं होता या फिर हमारा ऐसा होता है कि company को लगता है कि इतने पैसे डूब सकते हैं तो कभी नहीं होता अब यहां पे एक note देखे क्योंकि मैं पूरा सही तो करूँगा तो फिर पूरा हिल जाएगा आपके exam में भी ऐसा हो सकता है यहां पे हमें एक note दे सकते है we assume that कि जो expected है वो actual occur हो चुका है हम यह मान ले तो अब यहां पे हमारा काम क्या हो जाएगा आसान हो जाएगा और examiner को भी पता चल जाएगा भी है इसने expected का meaning समझ लिया है तो actual हो चुका है तो इसका मतलब सर पांच हजार रुपए का हमारा debtor था मतलब वापस हो गया इसमें से 20% expectation है तो हजार मिलेगा तो मतलब और कितने डूप जाएगे मेरे चार हजार तो मैं उसको करने के बज़ाए मैं क्या करूँ मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं सर्फ और सर्फ चार हजार रुपए यहां दिखा देता हूँ उसको करने के बज़ाए मैं यहां पे और बेड़ेट्स हो गया फर्दर कितने का चार हजार अब हजार मिले हैं आपको रिकावर हुए हैं आपके debtor से expectation है मिल जाएगा तो आपके पास दो option है या तो आप एक काम करो overdraft को आपको समझ लो के मिल गए हैं पैसे अगर पैसे मिल गए हैं तो यह overdraft कितना हो जाएगा 2000 क्योंकि 1000 मिल जाएंगे आपके तो कम हो जाएंगे या मान लो कि अभी debtor देगा दे नहीं रहा ऐसे situation में वापस से debtor add हो जाएगा कितने एक हजार तो आप आपने दिखाने ओवर ड्राफ्ट दो हप्राफ्ट समुझ में आई बात हो अगर मैं यहां करता तो पता है क्या करता लेस प्लस कर देता recover recover कितने एक हजार अब नेट अमाउंट करके फिर भी negative था तो इधर आ जाता माइनस करना माइनस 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 तभी तो दो आएगा माइनस करने को ठीक है पर दिक्कत और क्या रहेगी क्या कौन सा इंट्रस कर रहा है न एक और एक और एंट्री जो था hidden adjustment यह कह रहा है खुद ही कह रहा है कि भाई इंट्रस यह च्छे महिने का है अगर यह इंट्रस छे महिने का हजार है तो बाकी के छे महिने का कितना होगा एक हजार होगा तो वापस से हम एड़ ओन कर देते हैं इंट्रस प्लस आउट्सेंडिंग इंट्रस्ट डैट इस एक हजार और यह अगेन आ गया दो हजार और एक लाइबलिटी में चला जाएगा आउट्सेंडिंग इंट्रस्ट और एक हजार अब बताईए आपको जो जो अजस्मेंट दुबारा पूछना है मैं दुबारा क्लियर करता जाओंगा नहीं एस एल के अंदर बाकी सब्जेक्ट पढ़ोगे अकाउंट के तो राइटर के ही लेने पड़ेंगा आपको बुखाओ क्या बोल रहे हूं मैं एक एक करके सारा अजस्मेंट दुबारा बता दूँ टैंसर नहीं खत्म है न चलिए मैं एक एक करके सारा अजस्मेंट दुबारा बताए तो इसको मिठा दें इस बार यह जितना भी किया है इसको मिठा दिया जाए और सारा अजस्मेंट जो भी आपके दिक्कत है मैं स साब से इसको बताने की कोई ज़ुरत नहीं है यह दो जगह इंट्री चला जाता है एक चला जाता है कहां पे बैलेंशीट और एक चला जाता है ट्रेडिंग एकाउंट में तो इसको कोई बताने की जुरत नहीं है यहां तक क्लियर अगले पॉइंट पर आते हैं देर वाज लॉस बाइफायर पच्चिस अजार पच्चिस अजार रुपे का जब कभी भी नुकसान होता है हमेशा पर्चेस कम हो जाता है हमारा क्योंकि हमारे स्टॉक ही तो आप देखो के मैंने लॉस बाइफायर में कितना दिखा है 15,000 और क्यूंकि 10,000 आपको मिल जाएगा तो बैलेंशीट के एसेट साइड में भी आप देखोगे के क्लेम आपका कितना हो रहा है यहां पे 10,000 हो रहा है दूसरे अर्जस्मेंट में बताओ किसी को डाउट तीसरा अर्जस्मेंट common debt debtor include 5,000 from खुशी and include 10,000 due to खुशी यानि 5,000 रुपए debtor में include है खुशी से लेने और 10,000 हमें देने है तो ऐसे situation में ज़्यादा दिमाग लगा होगे confused हो सकते हो तो simple है जो दोनों में से कम amount होता है वो debtor में से भी minus करो और तो वही काम हमने यहाँ पर किया है यहाँ पर मैंने debtor में से भी minus कर दिया दोनों में से कम था 5,000 तो common debt यहाँ से भी 5,000 minus किया और यहाँ से भी 5,000 minus किया that is आ गया आपका 30,100 रुपए ठीक है चलिए अगले adjustment पर आ जाते है sales on approval basis कहता है sales में 6,000 जुड़ा हुआ है अगर क कह रहा है कि sales include 6,000 है तो इसका मतलब सर यह तो selling price हुआ 6,000 अगर मैं कह रहा हूँ sales में 6,000 जुड़ा हुआ है तो selling price हुआ 6,000 आगे क्या कहता है question में credit customer approval 25 March और उसके अंदर profit one-fifth of cost यानि मैं इसके उपर profit जो कमाता था न अगर मैं बोलता one-fifth of sales तो tension ही नहीं था इसी क निकाल लेता क्या कहता है one-fifth of cost तो ऐसे situation में हमें क्या करना होगा हमें cost निकालना पड़ेगा तो formula क्या लगाया हमने sales is equal to cost प्लस में gp कहलो profit कहलो तो sales हमें पता था 6000 cost नहीं पता तो x gp x का 5 हो जाएगा हमारा तो यहाँ पर x की value निकल के आ गई 5000 अब पहले हम selling price को देख लेते हैं तो sales minus करो selling price को यह कर दिया जी minus एक दूसरा क्या करो आप minus debtor minus करो तो देखे मैंने यहाँ debtor भी minus कर दिया है अब आ जाते हैं cost की बात तो cost ना आपका stock बढ़ जाएगा क्यूंकि आपका वो समान भी काई नहीं जो आपने माना हुआ था तो एक तो यह closing stock plus हो गया that is आपका आगया 25,000 और एक balance sheet के assets में भी जो है वो भी plus हो गया that is आगया 25,000 देखिए clear हो गया adjustment debtor include bet debts 3,000 तो reserve debtor में 3,000 तो यह सबसे last में adjustment इसलिए मैंने किया क्यूंकि यहाँ पे 1200 रुपे rent debit दे रखा है landlord को जो की debtor में माना हुआ है तो हमने क्या करा debtor में से minus किया और rent में actual में जहां पे जानना चाहिए वहां दिखा दिया अब bet debts 3,000 तो वहां भी minus किया और P&L के debit में भी लिख दिया मैंने 3,000 रुपे इसके बाद कहता है provision तो provision वहां लिखा और provision यहां पे भी दिखा दिया मैंने जो भी निकल किया है 1240 कहता है furniture में हमने 6000 रुपे का था उसको बेच दिया तो भाईया मेरा 6000 रुपे गया तो हमने assets में 6000 माइनस कर दिया लेकिन उसको बेचा हमने 4 में तो 2 का नुक्सान हो गया तो 2 का नुक्सान हमने यहां book कर दिया इसके बाद एक और new furniture खरीद लिया कितने का 5000 का तो मैंने balance sheet क assets में 5000 रुपए को जोड दिया लेकिन कहता है जो 1000 रुपए हमने उसको payment किया वो 1000 रुपए हम purchase में जोड के बैठे हुए है तो भाईया वो purchase का party नहीं है तो हमने क्या करा purchase से भी उसको furniture को minus कर दिया ठीक है आगे क्या कहता है सर अब dishonored check check किस से हम debtor से मान के चल रहे तो जैसे check dishonored हुआ तो 5000 रुपए मैंने किस से minus कर दिया debtor से भी minus कर दिया debtor नहीं bank से minus क्यूंकि check dishonored होगा तो bank पर फरक पड़ेगा दूसरा मैंने मान लिया कि 20% जो है वो bad debts मिल जाएंगे बाकि डूब जाएंगे तो 20% 1000 मिलेगा तो वापस bank में add कर दिया और जो 4000 रुपए bad debts होगे उसको मैंने अलग से दिखा दिया new bad debts मैं लिख देता हूँ चलो याद रहेगा ये वाला है अब बस सरफ totaling का काम रहे गया फटा फट totaling का काम कर लेते हैं नहीं पहले total तो करे हैं इसका क्या गया टू लैक और ये टूटल तीन लाग 21,000 थ्री लैक ट्विंटी और नेट प्रॉफिट काहेगा और फाइवंड़ेड नैंटी फाइव फाइवंड़ेड चेक भी कर लीजिएगा बाई ग्रॉफिट ये नेट प्रॉफिट नहीं है ये ग्रॉफिट है ये आगे हमारा 95500 कितने आ रहे हैं बुक से मैच मत करिएगा क्योंकि बुक वालों का लगाएगा ये आगे एक लाग माइनस सेलरी का कुछ पार्ट था नहीं चेहालिस सो आज़ो माइनस बारा सो माइनस एक हजार माइनस पैंतालिस सो माइनस चेहालिस सो माइनस दो हजार माइनस चार हजार देखिए नेट प्रॉफिट हाँ इस इस नाइन सिक्स जिरो आप बुक के अंदर देखोगे ना तो ये डेटर इतने सारे देखने को नहीं मिलेंगे उन्होंने एक ही जगह खटा अर्जस्मेंट करके दिखा दिया हाँ भाई माइनस प्लस तो आपको उस अकाउंट से कोई लेना देना नहीं है आपको सिंपली समझ में आता गया उस स्ट्रेप बेस्टेप आप करते जाओगो ठीक है चलिए नेट प्रॉफिट कहां चले जाएगा 66960 एड हो जाएगा नेट प्रॉफिट 66960 बैलेंशीट का टोटल अलग नहीं आएगा क्योंकि हमने अलग अलग प्रोविजन किया था वो बी आर की वज़े से और कोई फरक नहीं पड़ेगा माइनस 6960 दो सोला चार सो साथ दो सोला चार सो साथ प्लस एक हजार प्लस तीस एक सो प्लस दो हजार प्लस दस हजार प्लस दो हजार हजार रुपे दोनों साइट कम आएगा क्योंकि मैंने उधर नहीं माना इसे तो 26.15.60 चेक करिए आप 26 1560 ठीक आप इधर का टूटल चेक कर सकते हैं माइनस 2 3560 माइनस 1500 माइनस 1500 यह थोड़ा गड़बड हो गया इसको ठीक कर लेने यह 1500 नहीं होगा 200,000 अब इसको टूटल कर लेते हैं 2500,000 क्रॉस वेरिफाई करना बहुत जरूरी है यह थोड़ा है 252 561 और कुछ रह गया उससे मतलब नहीं उससे नहीं एक मिनट 23560 प्लस यह सही माइनस किया है ना यह हाँ ठीक है 20,500 फिर 1500 एक्रूड इंकम फिर 25,000 है अच्छा फिर 10,000 है मैंने 1,000 ले लिया था तो ठीक आ रहा है दोनों साइट ना कोई फरक नहीं है ठीक है तो यह हमारा ठीक हो गया कहना है सर, S.O.L. की PDF फ्रॉम में बुक प्रवाइड पढ़ने की नहीं है देखो जो S.O.L. के अंदर ना कितावें मिली है आपको सारी कितावी की बात नहीं कर रहा अकाउंट के किताब आपके लिए इतना बेनिफीशल नहीं है इवन दो S.O.L. के अंदर ना आपका तो कुछ ऐसे भी चैप्टर डाल दी है बुक में जिसका कोई मतलब नहीं है S.O.L. के अंदर आप देखोगे सिंगल एंट्री स्लेवर्स का पार्ट नहीं है किताब में सिंगल एंट्री मिलेगा ठीक है और भी बहुत सारे ऐसे चैप्टर है जो कि नहीं है जब पूछा गया जब मैंने पता किया S.O.L. में के सर ये बुक तो गलत प्रिंट है स्लेवर्स के अकॉर्डिंग ही नहीं अकाउंट्स के बुक बोला यार वो पुरानी होती है छप जाती है छोड़ो हटाऊ उनका कहना ये था तो स्ट्रिक्ली आपको डियू का स्लेवर्स फॉलो करना है ना कि S.O.L. का स्टडी मटीरियल बहुत सारी चीज़े स्टडी मटीरियल में मिस्टेक भी होता है लेकिन बहुत सारे बच्चे स्टडी मटीरियल के पीछे भागते रहते हैं तो ऐस पर नियू स्लेवर्स जो अधर राइटर के बुक है जैसे जियार मुंगा है और टैनियर भी पूरा मैंने कस्टमाईज करके बनाया हुआ है आपके S.O.L. के स्लेवर्स के इसाब से ही तो आपका स्टडास का टैनियर आता है वो भी नियर भाइ मार्केट में आपको कहीं भी मिल जाएगा तो आपका अभी बाकी टैनियर बाद में करेंगे पहले आप इसकी बुक को अच्छे से कर लीजिए ताकि आपको दिक्कत ना हो और बाकी अधर सब्जेक्ट हो गया जैसे कि बिजनस लॉग हो गया आपका जैसे कि बिजनस और्गनाइजेशन और मेनेजमेंट हो गया यह आप S.O.L. की मटीरियल से भी पढ़ सकते हो और अधर राइटर के से भी पढ़ सकते हो अकाउंट्स कभी भी नहीं पढ़ा जाता S.O.L. के बुक से यह ध्यान लगना हो